हेलो डियर फ्रेंड्स वेलकम टू लर्न इंडिया ओफिसियल चैनल तो आप लोगों को मैं छे जिल्ले करा चुका हूँ और मैं आगे कराऊंगा ये जहारखंड की वस्तुनिष्ट मतलब अब्जेक्टिब कॉसेन एंसर करा रहा हूँ चलिए आगे चलते हैं ये मेरा बुक है ये इससे मैं पूरा कम्प्लिट करा रहा हूँ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों ताकि मुझे मौटिवेशन मिले और मैं आगे और वीडियो बना सकूँ थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं चलिए अब आगे चलते हैं ये चैनल है दोस्तों और ये हम सभी अपने मां के चर्णों के में समर्पित हैं जो भी पढ़ेंगे अपने मां के लिए पढ़ेंगे तो चलिए अब पीडियाफ के मादे हम से सारा डेटेल करने के कोसिज करता हूं दोस्तों अगर आप लोगों आच्छा लगी तो मुझे सपोर्ट करें कोसिन दिया गया है फस्ट में ये सात्वा नमर सात्वा जिला है कि दोस्तों तो फस्ट कोसिन है ये रामगर जिला निम्न में से किस परमंडल के अंतरगत आती है इसके अंतरगत आ रहा है तो ऊथरी छोटा नागपुर। ओ Об c Body करेक्ट हो जाएगा तूसरा कोसिन है रामगर जिला की अस्थआपना कम की गई थी रामगर जिला की स्थआपना ये की गई थी 12 सिटमबर 2007 को ये दिया गये है रामगर्ड जिला किस जिले से विवाजित हुआ है तो रामगर्ड जिला हजारी बाग जिले से विवाजित हुआ है दोस्तों C is the correct answer चोथा दिये है रामगर्ड जिला का छेतरफल कितना है ओके दोस्तों तो रामगर्ड जिला का छेतरफल यह हो जाएगा अपस्टन नमर ये सही हो जाएगा तेरह सो एक तालिस किलो मेटर स्कुरेर ओके दोस्तों अब चलते हैं आगे हैं कॉस्टन नमर फाइप फाइप में दियाग यह है 2011 के जनगना के अनुसार रामगर जिला की कुल जन संक्या कितनी है रामगर जिला की कुल जन संक्या कितनी है तो यह जोगा 9,49,443 2011 जनगना के अनुसार उपस्टन नमर सी करेक्ट हो जाएगा 6 में दिया है 2011 के जन गनना की उनुसार रामगर जिला का जन संक्या घनत तो कितना है 708 ओके दोस्तों जन संक्या जनत छोटा जिला है तो जन संक्या ज्यादा हो गिया चले आगे चलते हैं घनत वा अब आगे दिया है दुजरे ग्यारों के जन गनना की उनुसार रामगर जिला का लिंगा नुपात क्या है रामगर जिला का लिंगा नुपात 941 B is the correct answer 8 नमर में दिया गिया है दुजरे ग्यारों के जन गनना की उनुसार रामगर जिला की साखशरता दर क्या है रामगर जिला की साखशरता दर क्या है ओके दोस्तों तो इसका हो जाएगा अब से नमर ये 73.17% राची का लहत तक है 76 पर्स पॉइंट कुछ है और ये 73 है अची बात है अब कोस्चन नमर 9 चलते है 9 में दिया है रामगर जिला की अंतरगत कुल कितने अनुमंडल है रामगर जिला में कुल एक अनुमंडल है कोई दोस्तों ये इस दा करेक्ट एंसर कोस्चन नमर 10 चलते है 10 में दिया गया है कि रामगर जिला की अंतरगत कुल कितने परखंड है रामगर जिला में कुल 6 परखंड है तोस्तों C करेक्ट हो जाएगी तोस्तों C करेक्ट हो जाएगा आगे चलते हैं कोस्चन नमर 11 11 में दिया गया है रामगर्ण जिला के अंतरगात कुल कितने विधान सबाद छेतर है तो एक ग्यारा का भी हो जाएगा दो विधान सबाद छेतर है ओके दोस्तों आप लोग हमेशा प्रैक्टिस करते रहें इसे एक बर में अगर वीडियो नहीं आद हुआ तो दो बर देखें दो बर में कंफर्म है कि आद हो जाई है ओके दोस्तों आगे चलते हैं ट्वेल्व नेमर में दिया गया है निम्न में से कौन सी नदी रामगर्ण जीले से होकर परवाइथ होती है ओके दोस्तों ट्वेल्व का ये तीनों के तीनों नदिया परवाइथ होती दा मोदर कोनार बुकारो ओके दोस्तों तो डी करेक्ट हो जाएगा एंसर सभी नदिया परवाइथ होती ये तीनों 13 में दिया गया है निम्न में से कौन सा उध्योग रामगर्ण जीले में इस्तित है तो ये फस्ट ही उध्योग इस्तित है और बाकी नहीं है ओके दोस्तों इंडो असाइल ग्लास फैक्ट्री एक ग्लास का फैक्ट्री जो है वह रामगर्ण जीले में इस्तित है और ये लाह अनुसंदान इरांची में भारी इंजिनेरिंग आइधिंक रांची ही है ओके दोस्तों इसलिए कॉस्टन नमर 13 का ये करेक्ट हो जाएगा और ये फूटीन है फूटीन का कॉस्टन है इनमें से कौन सा जलपरपात रामगर्ण जीले में है तो रामगर्ण जीले में राजरप्पा जलपरपात है ओके दोस्तों C is the correct answer अई पंदरा नमर है परसिद्ध माच्छन मिस्तिका मंदीर रामगर्ण जीले के की सस्थान पर जाती थे कि दूस्तों तो यह 15 का सी हो जाएगा रजरपपा कि सी करेक्ट होगा और यह लास्ट कोस्टन है कि रामगर्ण ज्याधन राज में निवनित्म चैतरप्पल वाला जिला इनमें से कौन सा है सबसे ज्याइदा मतब सबसे कम चैतरपल किस जिले की है तो यह हो ओके दोस्तों तो यहां यह वीडियो खतम होती है आगे मैं कराऊंगा 14 जिला को तो दोस्तों इसी तरह से पूरे 24 जिला को कम्प्लीट करूंगा आप लोग को अगर कुछ मेरे तरफ से help होती है तो kindly request है कि इस channel को subscribe करें और like करें और मुझे motivation मिले और share भी करें दोस्तों अग आपके कोई भाई है और से help मिल जाती तो बहुत अच्छी की बात है थैंक्यू दोस्तों